पार्ट। ये भी बच्चे कह रहे थे सर पेपर पता नहीं कैसा आ गया। कहता है एक फैक्ट्री है जहां पे पर्टिकुलर डिपार्टमेंट है recovered on the basis of पांच रुपए मशीन, मतलब मशीन आवर रेट हमारा पांच रुपए हर मशीन का। The total expense incurred actual machine hour dependent on the month of August, यानी अगस्त में हमारा अस्सी हजार खर्चा हुआ, अस्सी हजार खर्चा हुआ अगस्त के अंदर एंड दस हजार घंटे, और आवर कितने लगे सर? आवर लगे दस हजार। तो यहां पे देखा जाए तो रेट अलग आ रहा है सर, आठ रुपए का रेट आ रहा है, जबकि हमारा क्या था ओवरहेड रिकवर्ड रेट क्या था हमारा, रिकवर्ड रेट था हमारा पांच रुपए। देखते हैं आगे, रिस्पेक्टिवली ऑफ द एटी थाउजेंड फिफ्टीन थाउजेंड, कहता है hour respectively of the amount eighty thousand fifteen thousand become, जो अस्सी हजार ये है ना, ये अस्सी हजार है, इसके अंदर become payable due award labour court, मतलब भैया ये अभी का है ही नहीं, ये किसी और महीने से रिलेटेड है, तो हटा दो, ये तो खर्चा हुआ ही नहीं इस महीने का, तो लेस कर दीजिए यहां से लास्ट का, आज का खर्चा ही नहीं है sir. Become payable due on award of labour court, labour court के अकॉर्डिंगली फैसला आया होगा, तो हम मान लेते हैं अजम्पशन के इस बार का खर्चा नहीं है, तो हमें तो टोटल एक्चुअल खर्चा लेना है, तो पंद्रह हजार ये घटा देंगे, ये घटा देंगे। और कहता है पांच हजार रुपए एक्सपेंस प्रीवियस ईयर बुक, भाई पिछला पांच हजार खर्चा इसे भी हटा दीजिए, ये लेबर का था, और एक हमारा प्रीवियस बुक का खर्चा है लास्ट ईयर का, ये भी, तो टोटल खर्चा साठ हजार, और कितने आवर हैं दस हजार। आप ऊपर ध्यान से देखिएगा ना, कहता है total expense incurred and actual machine hour दे रखा है, department month August, total expense incurred, कितना एक्सपेंस इनकर्ड हुआ, हमने पेमेंट किया, ये नहीं बोला कि ये इसी महीने से रिलेटेड है, इसी महीने से रिलेटेड एक्सपेंस और कितना पेमेंट किया दोनों में डिफरेंस है, समझिएगा। अस्सी हजार टोटल खर्चा था, जबकि इसमें से पंद्रह हजार कहीं पुराने अवार्ड का था माइनस कर दिया, और पांच हजार रुपए पिछले कैलेंडर पिछले साल का था वो माइनस कर दिया, तो एक्चुअल हमारा इतना खर्चा हुआ इस महीने का, और एक्चुअल आवर हमारा इतना है इस महीने का। सर परसों है एग्जाम, क्लियर है सर, सर परसों है, मैं उसके लिए अभी वो डिस्कस करना चाह रहा हूं, रुक जाइए बस पांच मिनट दीजिए मुझे कि मैं इस सवाल को एक बार कर दूं, और करने के बाद फिर मैं आपका एग्जाम पैटर्न पे ही आ जाऊंगा और एग्जाम पैटर्न को मैं डिस्कस कर लूंगा कि क्या रहा, कैसे रहा, नहीं रहा, वो सारी बातों को हम देख के फिर हम डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है ना। डोंट वरी अबाउट इट, अभी हो जाएगा फटाफट से शॉर्ट आउट, अभी देख लेते हैं, ठीक है।
चलिए सर, सर मेरा भी जॉइंट क्या है सर, आपने कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट वाला डाउट, हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, मैं देखूँ सारा डाउट मैक्सिमम मेरी कोशिश है ले ही रहे हैं, और कल पूरा आपको डेडिकेटेड टाइम मिलेगा पूरे अच्छे से। कल मैं कुछ भी नहीं, सबको छोड़ के, हालांकि कॉर्पोरेट वालों पे भी फोकस जा रहा है, लेकिन अभी तक मैंने दो तीन दिन से उनके डाउट नहीं लिए, उनके पेपर थोड़ा सा एक दो दिन डिले है, पहले आपका ले लेते हैं। चलिए अब आप यहाँ पे ध्यान से देखिए, अगर हम बात करें तो हमारा ये तो क्या हो गया, ये तो हो गया एक्चुअल एक्सपेंस, ठीक है, और दस हजार घंटे खर्चे थे, तो, तो हम एब्जॉर्प्शन कितना कर सकते हैं, एब्जॉर्ब एक्सपेंस। तो भैया एब्जॉर्प्शन के हिसाब से देखा जाए तो दस हजार गुणा में पांच रुपए का एक था तो पचास खर्चा होना चाहिए। हम एब्जॉर्प्शन, तो एब्जॉर्प्शन के हिसाब से पचास होना चाहिए, और एक्चुअल कितना हुआ, एक्चुअल हुआ साठ, तो हम तो कम ही है ना, तो ये अंडर एब्जॉर्ब हो गया। लास्ट क्लास में बताया था अंडर एब्जॉर्ब, और कितना हो गया अंडर एब्जॉर्ब, दस हजार, यानी दस हजार रुपए का अंडर एब्जॉर्प्शन है। पहले यहां तक देख लीजिए, दस हजार रुपए का अंडर एब्जॉर्प्शन है। हमने लास्ट क्लास में पहले भी करा हुआ है ये कि कैसे दस हजार में अंडर एब्जॉर्ब हुआ, ठीक है। चलिए सवाल में डिमांडेड क्या है आगे देखते हैं। कहता है अगस्त में हमारा प्रोडक्शन चालीस हजार यूनिट रहा और तीस हजार यूनिट हमने सोल्ड कर दिया। हमने बनाया चालीस हजार यूनिट लेकिन तीस हजार बेच दिए। On the analysis there was the found sixty percent of the under absorb, यानी under absorb of the under absorb of the under absorb, तो यानी इसकी बात कर रहा है ये, इसका sixty percent overhead due to defective planning and rest was attribute normal cost increase. ये डिफेक्टिव प्लानिंग के वजह से हुआ, डिफेक्टिव प्लानिंग कितना साठ परसेंट, और बाकी हमारा नॉर्मल था, बाकी rest attribute to normal cost increase. How would you treat as the under observe in the cost. चलिए ठीक है सर, यानी अगर मैं बात करूं तो मेरा अंडर एब्जॉर्ब है टोटल दस हजार, दस हजार में से साठ हजार तो लापरवाही का नतीजा निकला, साठ परसेंट, सिक्सटी परसेंट, दैट इज छह हजार। बाकी चार हजार हमारा एट्रीब्यूटेबल है, यानी चार हजार तो कॉस्टिंग के ऊपर जाएगा।
चार हजार हम परसेंटेज में बांटेंगे, छह हजार तो हमारा एबनॉर्मल है। पहले इस लाइन का सेंटेंस का मतलब समझ लीजिए, कोई दिक्कत है तो पूछ लीजिएगा। पहले यहां तक देखिए, कमेंट में फटाफट बता दीजिए, फटाफट कमेंट में बता दीजिए किसी का यहां तक डाउट है तो। तो भाई साहब ये वाला तो लॉस हो गया, ये तो खराब हो गया, ये तो कहीं पे इंपैक्ट करेगा ही नहीं, ये तो जीरो हो गया। अब ये चार हजार हमें एट्रीब्यूट करना है, किसमें एट्रीब्यूट करना है साहब? चार हजार हमने प्रोडक्शन, ये कितने प्रोडक्शन पे है, तो per unit cost, per unit cost भाई साहब चार हजार के अंडर एब्जॉर्प्शन का कॉस्ट है और चालीस हजार यूनिट प्रोड्यूस किया है, तो एक यूनिट पे जीरो पॉइंट वन, दस पैसे एक यूनिट पे था। इसने क्या कहा था, चार हजार और आपका प्रोड्यूस है, तो ये आ गया दस पैसे पर यूनिट। तो अगर हम इसके अंदर क्या बोला इसने, ओवरहेड को कैसे ट्रीट करोगे, तो ओवरहेड को ट्रीट कैसे करेंगे, सेल्स वाले के अंदर ओवरहेड ये वाला अंडर वाला चले जाएगा, क्योंकि तीस हजार यूनिट है इंटू में जीरो पॉइंट वन, तो सेल्स वाले पे चला जाएगा तीन हजार। और अगर हम देखें क्लोजिंग स्टॉक, क्लोजिंग कैसे आया सर, क्योंकि चालीस में से तीस ही बिके ना, तो दस तो क्लोजिंग स्टॉक में बचेगा, तो क्लोजिंग स्टॉक में दस हजार इंटू में जीरो पॉइंट वन, that is आपका एक हजार। या फिर सिंपल सी बात है, एट्रीब्यूटल बोल रहा है ना, तो आप इसको कितने हमारे पास, हमारे पास जो स्टॉक है तीस हजार सेल्स है और दस हजार क्लोजिंग स्टॉक है, तो इस रेशियो में आप इसको बांट दीजिए। किसको बांट दीजिए सर, जो ये चालीस हजार का खर्चा है। यही पूछा गया था कि इस ओवरहेड का किस तरीके से ट्रीटमेंट करोगे। ऐसे सवाल आपके एग्जाम में आएंगे तो छोड़िएगा मत, रेट वगैरह तो निकाल लीजिएगा, अंडर ऑब्जर्व ओवर ऑब्जर्व। तो आप अगर यहां तक भी सवाल कर देते हैं और ये यहां तक भी कर देते हैं, दस नंबर का सवाल है, छह सात नंबर मिलता है, जो कि बेहद मतलब नॉर्मल, इसमें ज्यादा कैलकुलेशन नहीं होता। और ये और में आया था मशीन आवर के, तो लगभग लगभग हमने देखो इसके अंदर कितने सवाल कर लिए, कॉस्ट शीट वाले भी कर लिए, कॉन्ट्रैक्ट, कॉन्ट्रैक्ट कर रहा हूँ, प्रोसेस वाले भी करवा दिए, मशीन आवर रेट भी करवा दिया, लेबर भी करवा दिया, और एक सारे जितने भी प्रैक्टिकल थे इसके सारे के सारे हो गए हैं। बस एक रह गया है जिसके लिए मैंने वो टॉपिक ही नहीं कराया अभी, जैसे कि उसके ऊपर अभी मैं डिस्कस करूंगा। एक क्या रह गया सर, वो जर्नल एंट्री वाला पॉइंट बहुत छोटा सा है, आधा टॉपिक हो चुका है, आधे टॉपिक से तो आप आंसर निकाल लेंगे, बाकी वाला मैं करवा दूंगा दस पंद्रह मिनट का, तो उससे भी हो जाएगा। तो ये था, ये ओवरऑल हमारा क्या था पेपर का पूरा का पूरा साहब सॉल्यूशन, ओवरऑल पेपर का पूरा का पूरा था सॉल्यूशन।